अंक वास्तु जनन तारिक के नुसार लगी दिशा में रखे एक वस्तु दूर होगी गरीबी वास्तु शास्रों लंगों का खास सम्मंद माना जाता है वास्तु की हर दिशा का सम्मंद किसी न किसी ग्रहसे होता यदि अंकों को दिहान में रखते हुए उससे समंद दिशा में एक वस्तु रखी जाए तो इसके कई लाग मिलते हैं इसके लिए आपको अपनी जनन तारिक को सिंगल डिजिट में निकानना होगा यानि अगर आपकी जनन तारिक 12 है तो आपका अंक होगा 1 प्लस 2 परावर 3 यदि आपकी जनन तारिक 29 है तो आपका अंक होगा 2 प्लस 9 परावर 11 रिजल्ट हो दो अंकों में आने पर इन दोनों अंकों को फिर से आपस में जोड़ दे 1 पिलस 1 परावर 21 ग्रह सूर एक नंबर आता है तो ग्रह सूर लकी दिशा पूर्ब जिन लोगों का जनन अंक एक हो उन्हें घर की पूर दिशा में वासुरी रखने चाहिए 2 ग्रह चंडरमा लकी दिशा उत्तर पूर्ब जिन लोगों का जनन अंक तीन हो उन्हें घर की उत्तर पूर्ब दिशा में पूद्राश रखना चाहिए 3 ग्रह तीन अंबर ग्रह प्रस्पती लकी दिशा उत्तर पूर्ब जिन लोगों का जनन अंक तीन हो उन्हें घर की उत्तर पूर्ब दिशा में पूद्राश रखना चाहिए 4 ग्रह राभू लकी दिशा दच्चण पच्चिम जिन लोगों का जनन अंक चाहिए 5 ग्रह पूद लकी दिशा उत्तर पूर्ब जिन लोगों का जनन अंक पांच हो उन्हें घर की उत्तर दिशा में लश्मी या पूबेर की मूरती रखना चाहिए 5 ग्रह पूद लकी दिशा उत्तर पूर्ब जिन लोगों का जनन अंक चाहिए उन्हें घर की दक्चिणपूर दिशा में मोर पंक रखना चाहिए। साथ घ्रै ब्रहस्पती लखी दिशा उत्तरपूर जिलो का जनब अंग साथ हो उन्हें घर की उत्तरपूर दिशा में उत्राज रखना चाहिए। अंक आठ घ्रै शनी लखी दिशा पच्चिम जिलो का जनब अंक आठ हो उन्हें घर की पच्चिम दिशा में काले रंग का क्रिस्टन रखना चाहिए। नौ ग्रह मंगल लकी दिशा दच्चन जिनोंगर जनमंग नौ हो उन्हें घर की दच्चन दिशा में पिरामिड रखना चाहिए। धन्यवाद मेरे चैनल को सबस्क्राइब चलूता है।